नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2day Tech। गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप विंडोज़ 10 या फिर 11 यूज़ कर रहे हैं और आप अपना Administrator Password भूल गए हैं, जब भी आप अपने विंडोज़ को लॉगिन करते हैं और कुछ इस तरीके की स्क्रीन आती है और ये पासवर्ड आप भूल गए हैं, तो आप इसको कैसे रीसेट कर सकते हैं with the help of command prompt. चाहे आपको पुराना पासवर्ड याद है या नहीं है, या फिर आपको कोई हिंट क्वेश्चन या आंसर याद है या नहीं है, किसी भी कंडीशन में आप Command Prompt की हेल्प से आप इस पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं और लॉगिन कर सकते हैं विंडोज़ में। कैसे करेंगे इस टास्क को परफॉर्म, चलिए बताता हूं मैं आपको। इस वीडियो के हर एक स्टेप को आप बहुत ध्यान से देखिएगा और पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा।
तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे अपने विंडोज़ के लॉक स्क्रीन पे हूँ और यहाँ पे जो भी पासवर्ड मैं यहाँ पे ट्राई करने की कोशिश कर रहा हूँ वो यहाँ पे नहीं लग रहा है क्योंकि मैं अपना पासवर्ड भूल गया हूँ। अब बात आती है कि मैं इसको रीसेट कैसे करूँ। Reset Password का भी मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन आता है, लेकिन उसके लिए मुझे हिंट क्वेश्चन या आंसर मुझे पता होना चाहिए, जिसका मुझे नहीं पता है यहाँ पे कि क्या हिंट क्वेश्चन होगा या फिर क्या हिंट आंसर होगा। तो यहाँ पे हम Command Prompt की हेल्प से कैसे अपना इस पासवर्ड को यहाँ पर रीसेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं विदाउट यूजिंग एनीवन्स हेल्प, जिसका भी पासवर्ड हो या फिर मैं अपना पासवर्ड भूल गया हूँ, कोई भी सिनेरियो हो। ठीक है, तो यहाँ पर बॉटम राइट कॉर्नर में इस यहाँ पर पावर का बटन आता है, इस पर आप क्लिक करेंगे, तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे, स्लीप, शटडाउन एंड रीस्टार्ट। ठीक है, तो रीस्टार्ट बटन पे आप क्लिक करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको अपने कीबोर्ड से शिफ्ट बटन दबाना होगा। तो शिफ्ट बटन दबाएंगे और शिफ्ट बटन को दबाए रखेंगे और यहाँ पर रीस्टार्ट पे क्लिक करेंगे। रीस्टार्ट एनीवे आएगा तब भी आप इस पर क्लिक कर देंगे, शिफ्ट बटन दबा रहेगा। ठीक है, ऐसे प्रोसेस में क्या होगा, शिफ्ट के साथ रीस्टार्ट बटन पे क्लिक करने से क्या होता है, आपका जो सिस्टम है वो रीस्टार्ट होता है, लेकिन एडवांस्ड स्टार्टअप मेन्यूज़ के साथ यहाँ पे स्टार्ट होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आपके स्क्रीन पे चूज एन ऑप्शन यहाँ पे आपको नजर आ रहा है, continue user device, troubleshoot and turn off your PC. तो हम यहाँ पे ट्रबल शूट में जाएंगे। ठीक है, अब हम यहाँ पे ट्रबल शूट करने वाले हैं, अपने विंडोज़ के पासवर्ड को रीसेट करने वाले हैं। ट्रबल शूट में जाएंगे। ओके, ट्रबल शूट में जाने के बाद यहाँ पे एडवांस्ड ऑप्शन आएगा, एडवांस्ड ऑप्शन में जाएंगे, देन यहाँ पे Command Prompt आएगा, Command Prompt में जाएंगे। अब हमें यहाँ पर कमांड जो यूज़ लेनी है वो आप ध्यान से देखिएगा। ठीक है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारे लॉक स्क्रीन पे एक टूल है उसको रिप्लेस कर देंगे कमांड टूल के साथ, और उसके लिए हम यहाँ पे कमांड यूज़ लेंगे copy space C colon slash Windows slash system thirty two slash utilman. Utility जो टूल है लॉक स्क्रीन पे, हम उसको रीनेम करने जा रहे हैं अभी इस कमांड की हेल्प से। तो utilman dot E X E, then space देंगे, then C colon slash Windows slash system thirty two slash utilman dot E X E one two three. ठीक है, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, जो ओरिजिनल utilman dot E X E जो यहाँ पे ऐप है जो लॉक स्क्रीन पे है, उसको उसका नाम जो है वो रिप्लेस कर दिया, जिससे कि जो ओरिजिनल ऐप है उसमें कोई गड़बड़ ना हो, वो एज इट इज़ रहे। बाद में हम वापस से इसको रीनेम कर देंगे अपना काम फिनिश करने के बाद। आपको स्क्रीन पे ब्लर नज़र आ रही होगी ये कमांड, तो मैंने यहाँ पे आपको नीचे लिख के बता दिया, तो एज इट इज़ आपको ये कमांड लिखनी है। ठीक है, बाकी मैं अभी ब्लर यहाँ पे ठीक कर देता हूँ। नेक्स्ट कमांड आपको यहाँ पे लिखनी है copy space C slash C colon slash Windows slash system thirty two slash C M D dot E X C space C colon slash Windows slash system thirty two slash utilman dot E X C space forward slash यहाँ पे यूज़ लेंगे आप, देन वाई लिखेंगे और एंटर बटन दबा देंगे। ठीक है, कमांड आपकी एग्जीक्यूट हो जाएगी। एज इट इज़ आप कमांड देख लीजिए, आपको यही कमांड यूज़ लेनी है, आप तो ये मान लीजिए। अगर आपको अपना पासवर्ड रीसेट करना है तो आपको यही कमांड यूज़ लेनी है। तो जस्ट आप ये कमांड लिख के एंटर बटन दबाएंगे। अब आप इस अपनी कमांड विंडो से एग्जिट आ जाएंगे। यहाँ पर अब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अब वापस से आपका सिस्टम रीस्टार्ट होगा। ठीक है, रीस्टार्ट होने के बाद वापस से आप लॉक स्क्रीन पर आ जाएंगे अपने विंडोज़ की। विंडोज़ की लॉक स्क्रीन पे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पासवर्ड अभी भी यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर ये जो बटन था ये utilman dot E X E की ऐप को ओपन करता था, जिसमें से हम अलग अलग application like on screen keyboard या फिर मैग्नीफायर वगैरह यूज़ कर पाते थे। लेकिन अभी हमने इसके लोकेशन को रिप्लेस कर दिया है C M D dot E X E के साथ। ओके, तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करते हैं तो अब हमारा Command Prompt यहाँ पे ओपन हो गया है। Command Prompt ओपन होने का मतलब है अब यहाँ पे हम अपने सिस्टम में चेंजेस कर सकते हैं Command Prompt की हेल्प से। तो यहाँ पे एक कमांड आप यहाँ लिखेंगे net space local group space administrators. इसके बाद क्या होगा, जितने भी एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट हैं हमारे पीसी में वो हमें यहाँ पे शो कर देगा। एडमिनिस्ट्रेटर और निखिल शर्मा आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो हमें जिस अकाउंट का पासवर्ड चेंज करना है वो हमें पता होना चाहिए। आप देख सकते हैं निखिल शर्मा यहाँ पे शो हो रहा है और जिसका हम यहाँ पर पासवर्ड डालने की कोशिश कर रहे हैं जो गलत हो रहा है उसका यूज़र नेम भी निखिल शर्मा है। ओके, तो यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना है कि हमें किस अकाउंट का पासवर्ड चेंज करना है। उसके बाद ही हम यहाँ पे ये नेक्स्ट कमांड यूज़ लेंगे। नेक्स्ट कमांड रहेगी आपकी नेट स्पेस यूज़र स्पेस आपके यूज़र अकाउंट का नाम, जो भी एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट है उसका नाम। जैसे कि मेरे अकाउंट का नाम है निखिल शर्मा, तो मैं डबल स्ट्रिंग में निखिल स्पेस शर्मा और स्ट्रिंग क्लोज यहाँ पे कर दूंगा और स्पेस देके आप यहाँ पे एक स्टार लगा देंगे। एंटर बटन दबाएंगे। अब आप यहाँ पे अपना नया पासवर्ड लिखेंगे जो भी आप यहाँ पे बदलना चाहते हैं। इसके लिए आपको पुराना पासवर्ड याद होने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आप अपना पासवर्ड यहाँ पे लिख देंगे। वो पासवर्ड यहाँ पे आपको नज़र नहीं आएगा, जस्ट आपको ध्यान रखना है कि आपने क्या पासवर्ड डाला। ठीक है, दो डिजिट, तीन डिजिट का, चार डिजिट का, पाँच डिजिट का, जितने भी डिजिट का आप डालें वो यहाँ पे आप अपने माइंड में याद रखेंगे। पहली बार याद रखेंगे, देन उसके बाद रीटाइप करेंगे और एंटर बटन दबाएंगे तो आप देखेंगे the command completed successfully. Command prompt सब बाहर आ जाएंगे और अब आप अपना चेंज किया हुआ पासवर्ड यहाँ पे लगाएंगे और आप देखेंगे कि आप विंडोज़ में अपने लॉगिन कर गए हैं। ठीक है, ईजिली लॉगिन कर गए हैं। ओके, अब हम क्या करते हैं, वापस से जो हमने एप्लीकेशंस में चेंज किया है यूटिलिटी मेन्यू की जगह जो हमने Command Prompt यहाँ पे लगाया है उसको वापस से हम चेंज कर देते हैं। तो उसके लिए हम वापस से शिफ्ट के साथ रीस्टार्ट पे क्लिक करेंगे और आ, हमारा एडवांस्ड स्टार्टअप मेन्यू यहाँ पे वापस से ओपन होगा और वापस से सेम हमें ट्रबल शूट में जाके देन एडवांस्ड ऑप्शन में जाके Command Prompt में जाना है और यहाँ पे एक और कमांड यहाँ पे हमें लिखनी है, जैसे हमने पहले लिखी थी copy space C colon slash Windows, ठीक है, स्लैश सिस्टम थर्टी टू स्लैश जो हमने ऐप का नाम वहाँ पर यूज़ लिया था utilman dot E X C one two three space C colon slash Windows slash system thirty two slash utilman dot E X C, ठीक है। तो जो हमने रीनेम किया था नाम वो हम यहाँ पे वापस से ओरिजिनल नाम यहाँ पे रख रहे हैं, स्पेस दे के स्लैश वाई आप यहाँ पे कर देंगे और एंटर बटन दबा देंगे। आपकी कमांड एग्जीक्यूट हो गई है। अब वापस से आप अपना सिस्टम रीस्टार्ट कर लेंगे और आप चेक कर सकते हैं कि जिस बटन पे क्लिक करने पर अभी Command Prompt ओपन हुआ था, अब वापस से यहाँ पर हम वही ऐप्स यहाँ पे वापस से ओरिजिनल जो टास्क है इस बटन का हम परफॉर्म कर पा रहे हैं।
तो गाइज आशा करता हूं कि अगर आपको अपने Windows 10 या फिर 11 ऑपरेटिंग सिस्टम का Admin Password चेंज करना हो, आप चाहे भूल गए हो या फिर किसी भी सिचुएशन में आपको इस पासवर्ड को रीसेट करना हो with the help of command prompt, तो आप इस वीडियो के प्रोसेस को यूज ले सकते हैं। साथ ही मैंने आपके लिए काफ़ी पहले एक वीडियो और बनाया था जिसमें अगर आप इस तरीके से पासवर्ड चेंज नहीं कर पा रहे हैं तो आप किस तरीके से बूटेबल पेन ड्राइव का यूज लेके आप इस पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। किसी भी वीडियो का आप यूज ले सकते हैं और इस तरीके से पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।